देख सकते हैं दोस्तों, मैं अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे आ चुका हूँ और मैं अब आपको बताऊंगा कि आप जो हैं ऑनलाइन खुद से कैसे मोबाइल अपना बुक कर सकते हैं कोई सी भी कंपनी का। तो आप अमेजोन से भी कर सकते हैं और फ्लिपकार्ट से भी कर सकते हैं या दीगर जो भी इस तरह का ऑनलाइन मार्केटिंग ऐप है और उनसे आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं फ्लिपकार्ट से अभी फ़िलहाल अपने लिए एक फ़ोन बुक करना चाहता हूँ EMI पे। तो मैं सबसे पहले फ्लिपकार्ट पे क्लिक करता हूँ। अब ये देखिए फ्लिपकार्ट जो है खुल रहा है। तो मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ सैमसंग 5G mobile, चूँकि मुझे सैमसंग का फ़ोन चाहिए। चलिए मैं 5G पे क्लिक करता हूँ। मेरे सामने ये कुछ इस तरह का सैमसंग का फ़ोन आ गया। अलग-अलग कॉस्ट में अलग-अलग फ़ोन भी है, आप चाहें तो पढ़ लीजिए। मेरा है Samsung Galaxy M fourteen five G phone है ये। इस पर मैं क्लिक करता हूँ और जब इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है हमें देखने को मिल रहा है। ये मोबाइल की तमाम इन्फॉर्मेशन है। हाईलाइट ये पॉइंट दिया गया है कि छः जी बी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम है और जो भी है आप इसको चाहें तो पढ़ सकते हैं और जो भी आपकी चॉइस है, जो भी आप फ़ोन लेना चाह रहे हैं, प्रक्रिया आपको यही है, यही प्रोसीजर आपको फॉलो करना होगा। तो चलिए यहाँ पे देखिए नीचे आपको दिख रहा होगा बाय नाउ और पे विथ EMI। तो मैं पे विथ EMI पे क्लिक करना चाहूँगा, चूँकि मैं EMI पे लेना चाह रहा हूँ। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद फिर एक नया इंटरफेस खुल रहा है और बता रहा है कि बैक कवर और चार्जर, चार्जिंग वगैरह के बारे में। तो आप इसको पढ़ना चाहें तो पढ़ लेंगे, वरना स्किप एंड कंटिन्यू पे क्लिक करें। अब देख लीजिए यहाँ पे आ, फिर उस फ़ोन के बारे में पूछा जा रहा है कि आपका ये ऑर्डर है, आ, इसको कंफर्म करने के लिए आ, पूछ रहा है हमसे। तो चलिए हम कंटिन्यू विथ EMI पे क्लिक करते हैं। जब हम इस पर क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने जो है आ, पेमेंट मोड खुलेगा कि आप जो है पेमेंट कैसे करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए यूपीआई का दे रहा है, वैलेट दे रहा है, credit card, debit card, ATM card, net banking, cash on delivery. तो चूँकि हमें EMI पे लेना है तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है ऊपर में, पेमेंट ऑप्शन विथ EMI। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमसे पूछा जाएगा कि आपका आ, कौन सा बैंक है और चॉइस करें। तो आप जो भी बैंक से लोन लेना चाह रहे हैं, मतलब फ़ोन लेना चाह रहे हैं, उस बैंक का यहाँ पे नाम आप सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरह का आ जाएगा। तो खैर फ़िलहाल मैं स्टेट बैंक से लेना चाह रहा हूँ, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे मैं क्लिक किया। अब यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि आप कितने महीनों के लिए लोन लेना चाह रहे हैं, फ़ोन जो है लेना चाह रहे हैं। तो हम चलिए छः महीने के लिए मैं ट्राई करता हूँ। ये छः महीने के लिए मैं लोन लेना चाह रहा हूँ और यहाँ पे आप पढ़ लीजिए कि डिलीवरी चार्ज जो है बासठ रुपया है, इंटरेस्ट चार्जिंग बाय बैंक है चार सौ पाँच रुपया और नो कॉस्ट EMI discount चार सौ पाँच रुपया। तो ये आपका एक प्लान है, आप इसको चाहें पढ़ लेंगे। फिर आप क्लिक करेंगे एक कोई सी भी एक प्लान पे, यहाँ पे है चॉइस प्लान, यहाँ पे आप जब क्लिक करेंगे तो आप अपना कार्ड नंबर डालेंगे एटीएम कार्ड का। तो जो भी आपका कार्ड नंबर होगा वो डाल देंगे। उसके बाद महीना डालेंगे कि आपका एक्सपायरी डेट क्या है। उसके बाद सी बी नंबर कार्ड के आपके पीछे होगा उसको डाल देंगे, यहाँ पे थ्री डिजिट का होगा। उसके बाद प्लेस ऑर्डर पे करेंगे। जब प्लेस ऑर्डर हो जाएगा तो आपका फ़ोन जो है EMI पे आप ख़रीद सकते हैं।
तो हम आशा करते हैं कि ये जानकारी आप आपको बहुत अच्छी लगी होगी। उम्मीद करता हूँ कि आप मुझे अब जाकर कॉल नहीं करेंगे। अगर फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है, कोई परेशानी आ रही है, तो कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।